Welcome to Mukesh Mehta Anand academy channel पर। आज हम एक इम्पोर्टेंट टॉपिक English Grammar का करने जा रहे हैं, चेंज ऑफ Voice। आपने थंबनेल से देखा होगा कि चेंज ऑफ Voice यानी active voice to passive voice करेंगे हम। तो पहले आप इस चैनल को Subscribe कर लें, Video को लाइक भी कर लें, हाँ, और Video को एंड तक देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। हाँ, और कमेंट करके बताएं कि आपको ये Video कैसी लगी। लास्ट में इसकी कुछ Active Voice से Passive Voice की एक्सरसाइज भी दी हुई है, वो भी आप सोल्व करके कमेंट में आंसर दें। हाँ जी, ये जो आप देख रहे हो थंबनेल से भी, तो ऐसा आपको किसी ने नहीं करवाया होगा कभी भी, जो यहाँ आपको अवेलेबल होगा Anand academy, Mukesh Mehta Anand academy channel पर आपको। देखिए जी, इसकी एक्सरसाइज ऑफ Voice करने से पहले कुछ हम रूल्स को समझते हैं, Active Voice है क्या और Passive Voice क्या है। देखिए, Active Voice की जरूरत हमें क्यों पड़ी? Active Voice में जब थे सेंटेंस, जब टेंस भी थे, तो हमें Passive Voice की जरूरत क्यों पड़ी? देखिए, हम कई बार सुन कहते हैं ना ये बात कि पुलिस ने चोर को पकड़ लिया। एग्जाम्पल से समझा रहा हूं, चोर पकड़ा गया। अब ये दो सेंटेंस है, एक Active Voice में पुलिस ने चोर को पकड़ लिया और दूसरी बात है चोर पकड़ा गया। ठीक है, तो इस बात को कहने के लिए चोर पकड़ा गया, इसको कहने के लिए हमें Passive Voice की जरूरत पड़ी, इसलिए हमने Passive Voice का यूज किया। Active Voice में देखिए, पहले सब्जेक्ट होगा जो वर्क को करता है। वर्क को कौन कर रहा है? पुलिस, जैसे मैंने एग्जांपल दिया था पुलिस। और फिर हेल्पिंग वर्ब होगी, आप देख सकते हो स्ट्रक्चर में मैंने यहाँ बहुत बढ़िया करके दिया है सारा। हम इसमें स्ट्रक्चर से करेंगे हम, और स्ट्रक्चर से आपको अच्छे से समझ आएगा। पहले सब्जेक्ट है, फिर हेल्पिंग वर्ब आती है। हाँ, वर्ब मेन वर्ब भी डेफिनेट में मेन वर्ब भी होती है, हेल्पिंग वर्ब नेगेटिव या इंटरोगेटिव में होती है, सही बात है। फिर हम मेन वर्ब लगाते हैं, फिर ऑब्जेक्ट और फिर फुल स्टॉप। Passive Voice में क्या करते हैं हम? ऑब्जेक्ट लगाते हैं, फिर हेल्पिंग वर्ब जो भी टेंस के अकॉर्डिंग आपको बताएंगे वो आगे, फिर मेन वर्ब आती है, फिर बाय का यूज होता है, फिर सब्जेक्ट और फिर फुल स्टॉप। तो ये फॉर्मेट होता है। जो फॉर्मेट के अकॉर्डिंग करेगा उसको Active Voice और Passive Voice बहुत ईजी लगेंगे। आपने टेंस भी ऐसे किए, हाँ, यदि आपने पहले टेंस वाली Video नहीं देखी हुई तो वो देखिए, फिर ये Voice आपको बहुत आराम से समझ आ जाएंगी। देखिए Active Voice में, हाँ जी, Active Voice में She sings a song, जिस स्ट्रक्चर की मैं बात कर रहा था वही यहाँ पर अवेलेबल है, आप देखिए ध्यान से। भी पहले सब्जेक्ट होगा, बिल्कुल सब्जेक्ट है, फिर मेन वर्ब होगी, हाँ प्रेजेंट इंडेफिनेट में मेन वर्ब भी होती है, हेल्पिंग वर्ब नहीं है। फिर ऑब्जेक्ट होगा तो ऑब्जेक्ट है। She sings a song, इसमें she subject है, सिंग्स वर्ब है और ए सॉन्ग ऑब्जेक्ट है। अब इसका passive voice बनाना है तो पहले ऑब्जेक्ट लिखना होगा, तो ऑब्जेक्ट देखना है, ऑब्जेक्ट जो समझ गया, जिसको ऑब्जेक्ट का पता चल गया उसको passive voice आ गई। तो वर्ब के फौरन बाद जो होता है वो ऑब्जेक्ट होता है। हाँ, दो ऑब्जेक्ट भी होते हैं, दो ऑब्जेक्ट वाले एग्जाम्पल भी हम करेंगे। तो इसको देखिए पहले, तो ऑब्जेक्ट क्या है वही ए सॉन्ग, तो पहले ए सॉन्ग लिखेंगे। फिर देखिए इस टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब लगेगी। इस टेंस में प्रेजेंट इंडेफिनेट है और प्रेजेंट इंडेफिनेट प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में चेंज होता है और उसकी हेल्पिंग वर्ब यूज होती है, यानी अगले टेंस की हेल्पिंग वर्ब यूज होती है। प्रेजेंट इंडेफिनेट के बाद आपने टेंस टेबल की थी, उसके अकॉर्डिंग भी मैंने बताया था कि कंटिन्यू करो इसको, तो वहाँ प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस के बाद हेल्पिंग वर्ब यूज होगी, उसमें हेल्पिंग वर्ब यूज होती है इज एम आर। तो ए सॉन्ग सिंगुलर है, सिंगुलर के साथ हम इज लगाएंगे, तो ए सॉन्ग इज लिखा हुआ है। देखिए नेक्स्ट, फिर जो है संग, फिर क्या आएगा जी, थर्ड फॉर्म आएगी, यहाँ आप स्ट्रक्चर में देख सकते हो, हाँ यहाँ रह गया है, वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, हाँ मेन वर्ब जो है थर्ड आएगी, यहाँ मैंने लिखा मेन वर्ब यानी वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी हमेशा passive voice में। बात वही है, मेन वर्ब लिख लो या वर्ब की थर्ड फॉर्म, यहाँ जो फर्स्ट होगी उसकी थर्ड हो जाएगी, तो वो आगे समझाएंगे, उसमें दे रखा है डिटेल में। हाँ जी, तो सिंग की थर्ड हो जाएगी संग। उसके बाद बाय का यूज होगा तो बाय आर लिखा हुआ है। फिर सब्जेक्ट क्या है, शी, तो शी का क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट चेंज करना, ये भी आगे आपको डिटेल में बताएंगे हर, यानी आप समझ गए होंगे यहाँ जो है ये बात कही गई है she sings a song, वह एक गीत गाती है। अब गा, इसको एक्ट करने वाला है वो Active Voice होगा, जो काम को करने वाला वो Active Voice में है, ठीक है। She sings a song, ये Active Voice में है। और ए सॉन्ग इज संग, यहाँ ऑब्जेक्ट से कही गई है बात कि एक गीत गाया गया, ठीक है, तो ये passive voice में बाय हर, ठीक है, तो ये passive voice में, तो ये बात है Active Voice और passive voice को समझने के लिए। उसके बाद देखिए जो मेन, जिसने Active Voice को समझना है तो ये मेन, अ, जो पॉइंट्स हैं ये आपको माइंड में रखने होंगे। While changing active voice to passive voice the following points have to be kept in mind. जब भी आप Active Voice से passive voice में चेंज करो तो बस ये फाइव पॉइंट्स हैं, इनको आप अच्छे से कर लो, फिर आपको Active Voice और passive voice में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो देखिए क्या रूल है। फर्स्ट बिल्कुल चेंज ऑब्जेक्ट टू सब्जेक्ट, पहला रूल आपने देखना है कि ऑब्जेक्ट क्या है, सेंटेंस के अंदर ऑब्जेक्ट ढूंढ लेना है। वर्ब के फौरन बाद ऑब्जेक्ट होगा तो ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना के लिख लेना है। फिर उसके बाद क्या करना है, चेंज हेल्पिंग वर्ब, फिर हेल्पिंग वर्ब चेंज करें यानी टेंस चेंज होगा, वो भी आपको मेथड बताएंगे कि किस तरह से चेंज होगा। Change helping verb, helping verb change करनी है। उसके बाद आपने वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करना है, ठीक है। हेल्पिंग वर्ब के बाद वर्ब आएगी तो वर्ब चाहे कोई भी दे रखी हो टेंस के अंदर, कोई भी टेंस हो उसमें वर्ब कोई भी दे रखी हो आपने की है टेंस में, तो उसकी थर्ड फॉर्म बनानी आनी चाहिए आपको, थर्ड फॉर्म कर लेनी है। Then use of third form, आप देख सकते हो ये रूल्स आपको आने अच्छे से जरूरी है। फिर उसके बाद जो है देन यूज ऑफ, फिर आपने बाय का यूज करना है। देखिए ये चेंज सब्जेक्ट टू ऑब्जेक्ट, फिर देन चेंज हेल्पिंग वर्ब, यानी helping verb is am are was were में इसको चेंज करना है, जो वो आपको आगे रूल बताते जाएंगे किस अकॉर्डिंग। फिर आपने इसमें हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी है Passive Voice में, जब Active Voice से Passive Voice करोगे हमेशा थर्ड फॉर्म लगेगी। उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म के बाद जो है आपने बाय लगाना है। बाय जरूरी नहीं कि बाय लगे। अब कुछ वर्ब होती हैं जिनके साथ बाय यूज नहीं भी होता, ठीक है। जैसे हाँ, जैसे मान लो आप वर्ब लगा लो नो, नो के साथ क्या प्रेपोजिशन यूज होगी, टू का यूज होगा। वहां वर्ब जो है थर्ड आप नॉन लिखोगे तो उसके साथ जो है हम टू प्रेपोजिशन लगाएंगे। ऐसे और भी वर्ब्स होती हैं उनके साथ भी हम, हाँ जी, उनके साथ भी हम जो है जैसे कंसिस्ट इन का यूज होता है, प्लाज्ड विद का यूज होता है, सरप्राइज्ड एट का यूज होता है। तो ये वर्ब्स हैं, ये भी मैं आपको लास्ट में लिखवा दूंगा किन किन वर्ब के साथ कौन कौन सी प्रेपोजिशन यूज होती हैं। हाँ, अभी तो आप नॉर्मल देखिए, ये फाइव पॉइंट आपने ध्यान में रखने हैं। और फिर देन, देन क्या करना है, then change subject to object, फिर आपने सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट में चेंज करना है। यानी जो सब्जेक्ट होगा Active Voice में, जैसे शी था, शी सब्जेक्टिव था, तो वहां उसका ऑब्जेक्ट क्या बनाया हमने, हर। तो कुछ मैंने प्रोनाउंस दिए हैं कि वो सब्जेक्ट से ऑब्जेक्ट में कैसे चेंज होते हैं, वो हम आगे देखेंगे। हाँ, ये आप स्क्रीनशॉट लेके इन फाइव पॉइंट्स को लिख लीजिए, हाँ नोट कर लीजिए। हाँ जी, pronouns change their form as shown, pronoun कैसे चेंज होते हैं उनकी फॉर्म यहाँ दी हुई है। हाँ, सब्जेक्ट से ऑब्जेक्ट कैसे चेंज होता है और ऑब्जेक्ट से सब्जेक्ट कैसे चेंज होता है। जब सब्जेक्ट में आई होगा तो उसका ऑब्जेक्ट बनाना है तो हमने मी, पहले तो हमने ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट में चेंज करना है, तो ऑब्जेक्ट क्या होगा, मान लो मी में मी मिलता है हमें ऑब्जेक्ट में, तो मी का हमने आई लिख लेना है सब्जेक्ट, और अस मिलता है हमें ऑब्जेक्ट में, तो हमने क्या करना है जी, हाँ, अस मिलता है तो हमने क्या करना है जी, वी कर लेना है। यू मिलता है तो क्या करेंगे, यू का यू ही रहेगा भाई। हिम होगा तो क्या करेंगे, ही लिख लेंगे, ठीक है। इसी तरह ही का ऑब्जेक्ट बनाना होगा तो हिम, वी का अस, ठीक है। शी का क्या होगा भाई, हर हो जाएगा, और हर का शी, आप देख रहे हो। इट का इट ही रहेगा ऑब्जेक्ट में भी और सब्जेक्ट में भी। दे का देम होता है तो देम दे रखा होगा ऑब्जेक्ट में तो सब्जेक्ट बनाना है तो दे लिखोगे। तो ये भी आप नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आराम से नोट कर लीजिए। हाँ जी, वैसे मैंने पहले भी आपको एक टेबल करवाई थी टेंसेस में, उसमें भी आपको मैंने ये फर्स्ट पर्सन कौन से हैं, सेकंड पर्सन कौन से हैं, वहाँ डिटेल में बताए थे। तो ये भी एक बार देख लीजिए, इससे क्या पता आपको याद अच्छे से रह जाए। हाँ, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए और नोट कर लेना। हाँ, सब्जेक्टिव में आई है, हाँ, और ऑब्जेक्टिव में मी है। अब आप बीच में देख रहे हो ये माई क्या है, तो ये पोजेसिव केस होता है। पोजेसिव केस किसी नाउन के साथ आता है, जैसे फादर नाउन है तो माई लगेगा, माई फादर, ठीक है। वी, आवर, अस, तो ये वी सब्जेक्टिव है, आवर पोजेसिव केस है, अस क्या है, ऑब्जेक्टिव केस है। इसी तरह यू क्या है, सब्जेक्टिव केस है, यूअर क्या है, ऑब्जेक्टिव केस है, और यू क्या है, ये भी ऑब्जेक्टिव केस है। अब आप देख रहे हो नीचे फिर यू, यूअर्स, यू लिखा है, ये क्या है, देखिए आई का प्लूरल वी होता है, माई का प्लूरल आवर होता है, मी का प्लूरल अस होता है। इसी तरह यू का प्लूरल यू ही होता है और यूअर का प्लूरल यूअर्स होता है, यू का प्लूरल यू ही होता है। थर्ड पर्सन में देखिए, हाँ ये थर्ड पर्सन है आपके, ये सेकंड पर्सन थे you, he, his, he subjective case है, हिज पोजेसिव केस है और हिम ऑब्जेक्टिव केस है। जैसे मैंने बताया कि पोजेसिव केस इन नाउन के साथ आएगा, जैसे फादर है हिज फादर, तो ये चेंज भी नहीं होंगे। जब आप हिज फादर आएगा उसका बस ऐसे ही आपने सब्जेक्टिव में हिज का एच कैपिटल लिख के हिज फादर लिख देना है, क्योंकि वहां वर्क करने वाला फादर होगा, हिज तो साथ में आएगा, ठीक है। इसी तरह शी, हर, हर, इसका पोजेसिव केस और ऑब्जेक्टिव केस सेम होता है। It, its, they, their, them, ये आप पहले भी कर चुके हो, हाँ नोट कर लीजिए। हाँ ये ये बहुत काम की चीज़ है, ये आपको आगे नरेशन का टॉपिक करवाएंगे, वहां भी काम आएगी, नोट कर लीजिए, वेरी गुड। हाँ अब हम करेंगे टेंस को, जो मैंने थंबनेल पे लिखा है कि आपको ऐसे कोई नहीं करवाएगा, वो मेथड देखिए। इसमें हम क्या करेंगे, टेंस को जो है टेंस के अकॉर्डिंग करेंगे, टेंस के अकॉर्डिंग स्ट्रक्चर करते जाएंगे और उसका Active Voice में स्ट्रक्चर क्या होगा और Passive Voice में क्या होगा। पहला टेंस करेंगे हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस। हाँ बारह टेंस नहीं है, आ, सभी के Passive Voice नहीं बनते, आ, सभी के Passive Voice में नहीं कही जाती बातें, तो कुछ बातें जो है पैसिव टेंसेस में, कुछ जो है Passive Voice में होती हैं, तो वो आपको बताएंगे कैसे कैसे। तो लास्ट में एक ट्रिक भी दूंगा, फिर आप कभी भी नहीं भूलोगे। हाँ आप सारे टेंस वाइज करते जाइए, अगली वीडियो में आपको ट्रिक दे देंगे। हाँ।
और इसको नोट करते जाएं कॉपी में। Present indefinite tense से करेंगे इसका, हाँ ये भी है, टेंस के अकॉर्डिंग भी करेंगे और सेंटेंस के अकॉर्डिंग भी। अब passive voice सेंटेंस के अकॉर्डिंग भी आते हैं, सेंटेंस की बात कर रहा हूँ, अफर्मेटिव सेंटेंस, टेंस में भी आपने ऐसे ही किया था। तो अफर्मेटिव सेंटेंस के अंदर देखिए Present indefinite में Active Voice में क्या होगा, सब्जेक्ट आता है। Present indefinite जिसने किया हुआ है टेंस जिनको आते हैं उनको अच्छे से समझ आ गई होगी कि वहां पहले सब्जेक्ट आता है, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। आप देख रहे हो Present indefinite के अफर्मेटिव सेंटेंस के अंदर पहले सब्जेक्ट आता है, फिर we one आता है, फिर we one के साथ एस या ई एस आता है, फिर ऑब्जेक्ट आता है, फिर फुल स्टॉप आता है। बिल्कुल सही सुना। फिर इसका passive voice जब हम बनाएंगे तो ऑब्जेक्ट लगाएंगे, हमने जैसे फर्स्ट रूल उसमें पढ़ा, सब ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट में चेंज करेंगे, तो चेंज कर लिया, ऑब्जेक्ट पहले लिख लेंगे जो भी होगा। यहाँ आगे एग्जाम्पल से समझाएंगे, मेन बात ये भी है, टेंस के अकॉर्डिंग, सेंटेंस के अकॉर्डिंग, पहले टेंस देखेंगे, फिर सेंटेंस देखेंगे, फिर उसके स्ट्रक्चर्स देखेंगे, फिर उसके बाद हम एग्जाम्पल भी करेंगे। सबसे बढ़िया बात इस Video में ये है आपके लिए। हाँ जी, उसके बाद ऑब्जेक्ट आएगा, फिर हेल्पिंग वर्ब का यूज करेंगे हम। ये जो है is am are helping verb use होगी। मैंने पहले ही बताया Present indefinite है तो अगले टेंस कौन सा है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस, उसकी हेल्पिंग वर्ब यूज होगी। वर्ब तो इसमें हमेशा थर्ड ही आएगी। वैसे तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में V one plus I N G लगता है, लेकिन हम ये नहीं कहेंगे कि present continuous past continuous, present indefinite present continuous में चेंज हो गया, नहीं, Present indefinite tense है यानी V one plus V one के साथ एस या ई एस है, तो हमने प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस की हेल्पिंग वर्ब यूज करनी है is M R, यानी जो टेंस टेबल जिसने याद कर रखी है वो यहाँ भी काम आएगी। एक Video है चौदह सौ चौंतीस, आप ऊपर लिखोगे टेंस टेबल चौदह सौ चौंतीस फर्स्ट पे आएगी, आप उस Video को अच्छे से देखिए। हाँ, और जैसे बताया गया वैसे करें। हाँ, is M R आएगा, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, फिर उसके बाद आपको बताया गया था कि बाय का यूज होता है passive voice में, यही रूल था हमारा चौथा। और पांचवा लास्ट रूल था कि सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट जो होगा, यहाँ ये जो सब्जेक्ट है ये ऑब्जेक्ट बन जाएगा। देखो लास्ट में आ गया तो ऑब्जेक्ट बन गया, मैंने लिखा सब्जेक्ट है ये समझने के लिए, आगे एग्जाम्पल में आपको समझ आ जाएगा। तो ये स्ट्रक्चर आप नोट कर लीजिए। हाँ जी, देखिए he reads a book, example है he reads a book. इसमें आप वर्ब देखिए क्या है, सबसे पहले तो सब्जेक्ट देखिए क्या है, सब्जेक्ट क्या है भाई इसमें ही है, और ऑब्जेक्ट क्या है भाई ए बुक है, और वर्ब क्या है रीड्स है। तो आपने जब ऑब्जेक्ट समझ समझ लिया, पहले ऑब्जेक्ट संभाल लिया, तो पहले ऑब्जेक्ट लिखेंगे। ए बुक किस में चेंज होगा, इसमें प्रोनाउंस चेंज होंगे, मैंने पहले ही ऊपर करवा दिए, प्रोनाउंस चेंज होंगे, ये चेंज नहीं होंगे। इसमें ए बुक है तो ए कैपिटल लेटर में हो जाएगा। तो देखिए इसका passive voice में आंसर, तो पहले ऑब्जेक्ट लगाना है हमने, तो ऑब्जेक्ट लगाएंगे जी। ऑब्जेक्ट क्या है जी, <clears throat> हाँ जी, ऑब्जेक्ट क्या है जी इसमें? हाँ, ए बुक है, तो ए बुक में ए कैपिटल लेटर में हो जाएगा, फर्स्ट वर्ड कैपिटल लेटर में होता है, आपको पता ही है। फिर हमने इज एम आर का यूज करना है, तो ए सिंगुलर है, ए बुक, बुक्स होता तो आर आ जाता, अब सिंगुलर है तो हम इसका यूज करेंगे। ये चीजें हमें बताने की जरूरत नहीं है, क्यों? क्योंकि ये मैंने आपको टेंस वाली वीडियोस में अच्छे से करवाई है, नहीं तो वो टेंस वाली वीडियो देखिए फिर आपको अच्छे से समझ आ जाएगी ये बुक के साथ इसका यूज होगा। उसके बाद रीड, रीड्स है तो हमने इसकी थर्ड फॉर्म लिखनी है, तो रीड की थर्ड फॉर्म रेड होती है और स्पेलिंग यही सेम होती है, R E A D, read. Reads की थर्ड फॉर्म रेड होती है। बाय, फिर हम बाय का यूज करेंगे चौथा रूल, और फिर क्या करेंगे हम पांचवा लास्ट में इसका ऑब्जेक्ट। हाँ ये प्रोनाउन है ही, ही का ऑब्जेक्टिव केस क्या होगा आप चाहे देख सकते हो, वहां क्या लिखवाया मैंने हिम, तो यहाँ हिम आ जाएगा। A book is re read by him, read नहीं पढ़ेंगे, book is read by him, passive voice में थर्ड फॉर्म आया ये रेड, स्पेलिंग चाहे फर्स्ट फॉर्म की लग रही है लेकिन है थर्ड फॉर्म, क्योंकि इसके साथ जब ये लग गया तो इसको रेड रीड किया जाएगा, यदि कोई रीड करेगा तो वो उसकी प्रोनाउंसिएशन रॉन्ग है। हाँ जी, हाँ एक और बात मैं कर रहा था कि जरूरी नहीं है कि हम हमेशा प्रेपोजिशन बाय भी लगानी है, टू भी लगती है, इन भी लगती है, तो वो एग्जाम्पल भी मैंने यहाँ लिया है। देखिए Active Voice में I know him, इसमें देखिए आप, हाँ जी इसमें आप देखिए कि ऑब्जेक्ट क्या है, इसमें जो समझ जाएगा कि ऑब्जेक्ट क्या है फिर आप आराम से कर लोगे। हाँ जी ऑब्जेक्ट देखिए क्या है, ऑब्जेक्ट इसमें है हिम, वर्ब के फौरन बाद नो वर्ब है तो ऑब्जेक्ट हिम है। अब इसका ये प्रोनाउन में इसका सब्जेक्टिव केस क्या होगा हिम का, ही हिज हिम, तो हिम का ही होगा, ठीक है। अब इज एम आर का यूज करना है, आपने स्ट्रक्चर में देख रखा है, तो ही के साथ किसका यूज होता है भाई, इज का, तो इज लगाइए, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म तीसरा रूल, तो थर्ड फॉर्म नो की थर्ड क्या होती है, नॉन। अब आप कहोगे चौथे में हमने बाय लगाना है, नहीं मैंने ब्रैकेट में लिखा है टू इन विद एट का भी यूज हो सकता है, तो यहाँ किसका यूज होगा, नो वर्ब है तो टू यूज होगा, बाय नहीं लगता। और इसका सब्जेक्ट आई है तो इसका ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा, मी हो जाएगा। तो आपको समझ आ गई होंगी अफर्मेटिव सेंटेंस को कैसे चेंज करते हैं, यानी सिंपल सेंटेंस है Present Indefinite की, तो ये स्ट्रक्चर है, इसको माइंड में बिठा लें। अब नेगेटिव सेंटेंस देखिए, नेगेटिव सेंटेंस में हम क्या करते हैं जी, बिल्कुल आप देख रहे हो नेगेटिव सेंटेंस, इसमें हम पहले सब्जेक्ट लगाते हैं, फिर नेगेटिव में आपको पता है ये Active Voice की बात आ रही है, ये Active Voice आपकी मान लो एग्जाम में आते हैं और उसको आपने passive voice में चेंज करना है तो कैसे करेंगे वो चीज़ समझनी है आपने, ठीक है जी। तो हाँ जी, तो पहले आप सब्जेक्ट लगाओगे, फिर डू या डज का यूज होता है, ये लगा होगा, लिखा होगा वहां, नेगेटिव है तो नोट भी होगा वहां, वी वन भी होगा, ऑब्जेक्ट भी होगा। आपने passive voice करना है तो ऑब्जेक्ट लिख लेना है पहले, हाँ, ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट चेंज कर लेना है, जैसे हिम है तो ही हो जाएगा, हाँ जो भी ऑब्जेक्ट है। फिर हमने इसमें भी इज एम आर ही लगाना है, कोई ये नहीं है कि टेंस चेंज हो गया, सेंटेंस चेंज हुआ है, नेगेटिव हुआ है, नेगेटिव में डू डज यूज होता है, लेकिन डू डज का यूज प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ही होता है, तो वहाँ हमने डू डज हटाकर इज एम आर का यूज करना है। वो ऑब्जेक्ट को देखना है कि आई है तो हम एम लगा देंगे, ही है तो इज लगा देंगे, दे है तो आर। उसके बाद नोट का यूज करेंगे, नेगेटिव सेंटेंस है तो नोट तो लगेगा। फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी और फिर बाय आएगा और फिर सब्जेक्ट और फिर फुल स्टॉप। तो ये रूल है इसका, ठीक है। जैसे I don't, I do not like him, इसका Passive Voice बनाना है तो कैसे बनाएंगे जी? हाँ जी देख लीजिए इसका Passive Voice कैसे बनेगा। आई, इसमें पहले आप ऑब्जेक्ट पहचानिए, ऑब्जेक्ट क्या है जी? हिम। देखिए सब्जेक्ट आई है, डू हेल्पिंग वर्ब हो गया, ये देखो स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग है, पहले सब्जेक्ट है, फिर डू, आई के साथ डू का यूज होता है तो डू डज में से एक लगना है, फिर नॉट है देखिए तो यहाँ भी नॉट है, फिर वर्ब वी वन तो यहाँ भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है लाइक, फिर ऑब्जेक्ट है हिम, है ना, उसी अकॉर्डिंग वही स्ट्रक्चर यहाँ I do not like him, तो इसका Passive Voice आपने स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग चेंज कर लो। हाँ जी स्ट्रक्चर क्या है भाई, देखिए ऑब्जेक्ट लगाना है पहले आपने, तो ऑब्जेक्ट देखिए इसमें क्या होगा भाई, हाँ जी ऑब्जेक्ट क्या होगा बताइए, हिम अभी तो बात की है, I do not like him, तो इसमें ऑब्जेक्ट क्या है भाई, हिम, तो हिम का सब्जेक्टिव केस क्या बनेगा भाई, ही, तो पहले ऑब्जेक्ट लिख लिया हमने ही, यानी सब्जेक्टिव केस बना लिया। फिर ही के साथ मैंने बताया कि इसका यूज होता है तो इस लगाएंगे। फिर देखिए जी नॉट यूज होगा तो फिर नॉट लगा दिया हमने। फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो यहाँ देखिए लाइक वर्ब है तो इसकी थर्ड फॉर्म क्या होगी भाई, लाइक्ड। फिर हमने बाय का यूज करना है तो बाय आ गया। फिर ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट, जो सब्जेक्ट है उसका ऑब्जेक्ट बनाना है तो यहाँ सब्जेक्ट लिखना है, यानी आई का क्या बनेगा जी, ऑब्जेक्ट मी, फिर फुल स्टॉप। तो इस अकॉर्डिंग चेंज करना है, he is not liked by me. Interrogative sentence में देखिए अब नेगेटिव तो आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। इंटेरोगेटिव में क्या होता है जी, पहले हेल्पिंग वर्ब आती है Active Voice में, आपको पता ही है, आप एग्जाम्पल में भी देख सकते हो। हाँ इंटेरोगेटिव सेंटेंस में क्या होता है जी, पहले सब्जेक्ट आता है, बिल्कुल आप समझ रहे हो सही, क्या समझ रहे हो, डू डज आता है, हेल्पिंग वर्ब आती है पहले, फिर सब्जेक्ट आता है, फिर वी वन आता है और फिर ऑब्जेक्ट और फिर क्वेश्चन मार्क आता है। हाँ जी आ रही है ना समझ आपको सबको। फिर इसमें हम देखिए Passive Voice में हमने पहले ही समझ लिया, अभी डू डज है तो हमने इज एम आर यूज करना है, तो पर ये ऑब्जेक्ट से पहले लगेगा, ऑब्जेक्ट को देखकर ही हमने इज एम आर का लगाना है। तो वो यहाँ जो ऑब्जेक्ट होगा उसको चेंज कर लेना है, फिर देख लेना है कि सब्जेक्टिव केस चेंज करके फिर देख लेना है कि इसका यूज होगा एम का या आर का, फिर ऑब्जेक्ट लगाना है आपने।
लिखना बाद में, देखना पहले। हाँ, फिर जो है आपने वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी है, फर्स्ट होएगी आपने थर्ड कर देनी है, फिर बाय लगाना है और फिर सब्जेक्ट। तो ये स्ट्रक्चर आप नीचे सेम देख सकते हो यहाँ Active Voice का। देखिए Active Voice में यहाँ डू डज है तो यहाँ पहले डू ही है, फिर देखिए सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट है वही दे, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लर्न है, यहाँ फर्स्ट स्ट्रक्चर में देख लीजिए ऑब्जेक्ट क्या है अभी देयर लेसन, फिर क्वेश्चन मार्क है, तो इंटेरोगेटिव सेंटेंस में ऐसा होगा। इसका Passive Voice बनाओगे तो क्या करोगे अभी, पहले इसे आर लगाओगे। तो मैंने पहले क्या कहा कि आप ऑब्जेक्ट देखो, पहले देखना है लिखना नहीं। तो ऑब्जेक्ट क्या है भाई, लर्न वर्ब है, लर्न यहाँ वर्ब है, तो ऑब्जेक्ट क्या है भाई देखिए देयर लेसन ना, तो यहाँ देयर लेसन है, तो ये वही है वर्ब है, तो वर्ब के फौरन बाद ऑब्जेक्ट होता है, तो ऑब्जेक्ट क्या है भाई देयर लेसन, ठीक है। तो यहाँ इस एम आर लेसन सिंगुलर है, वैसे इसका यूज भी कर सकते हैं हम। हाँ लेसन्स है, यहाँ लेसन्स कर लेना, do they learn their lesson. फिर हम जो है आर का यूज करेंगे, आर देयर लेसन लर्न, फिर क्या आएगा भाई, पहले इस एम आर का तो आर यूज हो गया, फिर ऑब्जेक्ट भी यूज हो गया, फिर थर्ड फॉर्म लर्न की थर्ड क्या होती है अभी, लर्न टी लगता है, लर्न, फिर बाय और फिर दे का क्या हो जाएगा, देम हो जाएगा, ठीक है जी। फिर क्वेश्चन मार्क, हाँ देयर लेसन्स कर लेना या, या फिर यहाँ इज कर लेना, ठीक है जी। तो देखिए आगे, वैसे प्लूरल वर्ड है, लेसन्स कर लेना। हाँ डब्ल्यू फैमिली में, डब्ल्यू फैमिली में क्या होता है जी, पहले हम डब्ल्यू फैमिली लिखते हैं, आपको पता Active Voice में आपको पता ये करके आयो टेंस जिनको, फिर डू या डज होता है, फिर सब्जेक्ट, फिर वी वन, फिर ऑब्जेक्ट और फिर क्वेश्चन मार्क। Passive Voice में हम वही डब्ल्यू फैमिली लिखते हैं, डू डज की जगह इस एम आर लगाएंगे, फिर ऑब्जेक्ट लिख लेंगे, ठीक है जी। फिर उसके बाद जो है हम वर्ब की थर्ड फॉर्म, फिर बाय, फिर सब्जेक्ट और फिर लास्ट में क्वेश्चन मार्क। हाँ जी, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कोई नहीं, आराम से लिख लीजिए इसको। हाँ उसके बाद जो है Active Voice में एग्जाम्पल देखिए डब्ल्यू फैमिली वाला किस तरह से आएगा। तो देखिए मैंने पहले बताया कि डब्ल्यू फैमिली होगी तो वेयर का वेयर है, फिर डू या डज में से एक यूज होगा। तो यहाँ जो है डज का यूज है, ही के साथ डज का यूज होता है, सब्जेक्ट को देखो ना डज ही, फिर वर्ब क्या है भाई, first form place his book, where does he place his books, वह अपनी किताबें कहाँ रखता है। तो इसका Passive Voice क्या बनेगा भाई, डब्ल्यू फैमिली है तो पहले वेयर है तो वेयर का वेयर लगेगा, इसे हमारा लगाना डू डज हटाकर। तो ऑब्जेक्ट को देखना है, ऑब्जेक्ट क्या है भाई, ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग लगेगा ना। तो ऑब्जेक्ट क्या है भाई, हिज बुक्स है। हाँ यहाँ प्लूरल है ना, देखो बुक्स, तो प्लूरल है तो हम क्या करेंगे जी, यहाँ हम आर लगाएंगे, इसका यूज नहीं होगा। वेयर आर हिज, हाँ ये स्मॉल लेटर में लिखेंगे आर यहाँ, वेयर आर हिज बुक्स, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म, प्लेस की थर्ड क्या होगी, प्लेस्ड, फिर बाय और ही का क्या हो जाएगा, हिम, और फिर क्वेश्चन मार्क। तो ये होगा इसका Passive Voice. हाँ अब आप कह रहे हो कि सर Passive Voice में डब्ल्यू फैमिली में हु भी आता है, तो हु वाला कैसे होगा? Active Voice में आप करके आए हो, Active Voice में जब हु आता है तो डू डज का यूज नहीं होता, हाँ, डब्ल्यू फैमिली के बाद मैंने बताया कि डू डज का यूज होता है, तो यहाँ नहीं होगा हु वाले में। हु वाले में क्या होगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस होगा, फिर ऑब्जेक्ट होगा और फिर क्वेश्चन मार्क होगा। वर्ब की फॉर्म के साथ मोस्टली एस या ई एस हो सकता है, ठीक है जी। तो इसका Passive Voice का स्ट्रक्चर क्या होगा, इसमें हम जो है बाय लगाएंगे पहले, बाय हुम। बाय हुम क्यों लगाया, अब आप सोच में पड़ गए होगे कि बाय पहले क्यों लगा दिया। देखिए अब हु क्या है, क्या हु सब वर्क को करने वाला बताया नहीं गया आपकी वर्क को करने वाला कौन है, तो बाय हम बाद में लगाते हैं। ये होम जो है यहाँ सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट में चेंज करने का काम आता है, यानी कि हु का ऑब्जेक्ट चेंज करें तो होम बनता है। ये लिख, उसमें नहीं बताया, यहाँ बता रहा हूँ, हु का होम बनता है। तो अब होम के साथ हमने बाय तो लगाना है, जैसे ही, ही का हिम बना तो हिम के साथ बाय हिम लिखेंगे। तो यहाँ डब्ल्यू फैमिली भी है तो इसलिए हमें बाय का यूज भी करना पड़ेगा। जैसे आपने टेंस में सिंस से पहले सिंस का यूज पहले किया था, डब्ल्यू फैमिली का काम भी कर रहा था वो व्हेन, और वहां तो यही बात यहाँ पर है, ठीक है। तो बाय होम आएगा। फिर हमने ये ठीक है कि इसमें इज एम आर का यूज करना है, V one plus S S यही एस दिया तो इज एम आर का यूज होगा। फिर हमने ऑब्जेक्ट को देख के लगाना है इज एम आर में से, फिर ऑब्जेक्ट लगाना है और फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म और फिर क्वेश्चन मार्क। ये स्ट्रक्चर नोट कर लें हु वाले के लिए, ये मिस्टेक करते हैं बहुत स्टूडेंट्स, पहले Active Voice का स्ट्रक्चर और फिर Passive Voice को, उसको अच्छे से समझिए, आपको समझ आएगी। नहीं समझ आती तो आप कमेंट में लिखिए, मैं इसका अच्छे से आपको रिप्लाई करूंगा। हाँ जी, नोट कर लीजिए, शाबाश। हाँ, अब इसका एग्जाम्पल देखिए जो हु वाला हम कर रहे थे। देखिए मैंने कहा पहले हु होगा, फिर we one के साथ एस या ई एस होगी, स्ट्रक्चर में आप देख सकते हो। हाँ, तो यहाँ टीच है वर्ब और फिर ऑब्जेक्ट you है, इसमें दो ऑब्जेक्ट हैं, दो आपके दो ऑब्जेक्ट वाला क्वेश्चन भी यहाँ क्लियर हो जाएगा। एक तो यू है और एक English है, तो दोनों के आंसर मिलेंगे, दोनों से बनते हैं Passive Voice, दो ऑब्जेक्ट वाले के दो आंसर बनते हैं। तो पहले देखिए इसका Active Passive Voice में हमने क्या स्ट्रक्चर में पढ़ा है भाई, इसके Passive Voice के स्ट्रक्चर आप देख सकते हो। बाय होम लगाएंगे पहले, तो बाय होम देख, बाय होम लगा लीजिए, उसके बाद बाय होम लगा लीजिए पहले, हु को बाय होम में चेंज कर लो। अब देखिए हमने इस एम आर में से एक लगाना है, तो ऑब्जेक्ट देखो, वर्ब की टीच है, वर्ब के फौरन बाद जो होता है हमारा ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट दो हैं, चलो पहले यू को यू से करेंगे। हाँ जी, तो यू है तो यू के साथ हम इसका यूज नहीं करते, ना ही एम का, किसका करते हैं, आर का। तो फिर पहले आर लिखेंगे फिर यू लिखेंगे। हाँ देख लिया हमने पहले कि आर का यूज करेंगे, बाय होम फिर आर यू, फिर ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट लग गया आपका आर यू, फिर हमने वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी है। थर्ड फॉर्म क्या है भाई, टीच, तो इसकी थर्ड क्या हो जाएगी भाई, टॉट। टीच की थर्ड होती है टॉट, टॉट, टॉट।
हाँ जी, उसके बाद जो ऑब्जेक्ट बच गया, दूसरा ऑब्जेक्ट English बच गया ना, तो ये लिख दीजिए वर्ब के बाद। ऐसे जो भी दो ऑब्जेक्ट वाले होंगे उसमें जो ऑब्जेक्ट बचेगा वो लिख दो। कई बार क्या होता है कि टाइम ऑफ एडवर्ब होता है, तो वर्ब के फौरन बाद जो है टाइम ऑफ एडवर्ब आ जाएगा, उसके बाद क्वेश्चन मार्क आएगा। तो ये है हु टीच यू English, इसका Passive Voice क्या बनेगा, by whom are you taught English. हाँ, रट्टा ना मारिए, इसको समझिए स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग, उसके अकॉर्डिंग करिए। Passive Voice को रट्टा मारना छोड़ दीजिए, बड़े मेथड से आपको समझाए गए हैं। हाँ, इसका मैं ये कह रहा था कि दूसरा आंसर भी है, यदि हम English से बनाएंगे तो ठीक है, वो बाय होम तो वही लगेगा, बट अब English से बनाओगे तो आर का यूज नहीं होगा, English के साथ तो इसका यूज होगा। तो बाय होम इज, फिर English, फिर टीच की थर्ड क्या आएगी, वही टॉट आएगी। हाँ, अब आप कहोगे कि दूसरा ऑब्जेक्ट यू रह गया जी लिखना, तो वो ऐसे आप बाय लगा, इसमें बाय तो लग गया, लेकिन दूसरा ऑब्जेक्ट जो है ना ऐसे यू नहीं लिख दोगे, टॉट यू जैसे आपने English लिख दिया। इसके लिए दूसरा ऑब्जेक्ट लिखने के लिए आपको टू प्रेपोजिशन लगानी होगी, और by whom is English taught to you question mark. यदि दूसरे ऑब्जेक्ट से बनाते हैं तो टू प्रेपोजिशन मोस्टली लगती है, तो ये यूज करनी है, ये गलती ना कर जाएं। हाँ, जो CTET HTET की तैयारी कर रहे हैं उनके उसमें आते हैं, या HSSC की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत बढ़िया ये Video है। उनके लिए ये है कि ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि कई बार ये ऑप्शन में नहीं देता, ऑप्शन टाइप आता है, फर्स्ट वाला नहीं देता, सेकंड वाला दे देता है, तो ये चीज़ नोट रखें। तो सेकंड वाला आंसर ठीक होगा, कहीं उसमें कोई मिस्टेक करके थोड़ी दे देता है और इतने में उसको टिक कराते हैं तो गलत हो जाएगा ऐसा। ठीक है जी, ध्यान रखना। तो दोनों के आंसर मैंने बता दिए। हाँ जी, आप देखिए exercise of passive voice, exercise जो आपने Active Voice में दे रहा हूँ, हाँ एक्सरसाइज ऑफ Voice लिखा है, यानी Active Voice मिलेंगी, उसको आपने Passive Voice में चेंज करना है। Present Indefinite टेंस ही होंगे सिर्फ, मैंने सिर्फ Present Indefinite के ही करवाए हैं, तो उसके ही आपको मिलेंगे। तो वो आपने कमेंट में उनके आंसर जरूर देने हैं। पहले आपने कॉपी पे उसको कर लेना है Passive Voice को, फिर उसमें राइट करना है। और मैं रिप्लाई भी करूंगा, आपका कोई मिस्टेक है या राइट होगा तो भी मैं आपको उसका रिप्लाई करूंगा, बहुत बेटर कर रहे हो आप। तो प्रैक्टिस करने से ही आएंगे, Voice का यही रूल है कि प्रैक्टिस करोगे जितनी उतनी ज़्यादा आएंगी। तो कोई भी ऐसा स्टूडेंट ना हो जो कमेंट ना करे, सभी के सभी करेंगे, हाँ तो सीखोगे। ये है जी एक्सरसाइज ऑफ Voice, तो ये आप जो है नोट कर लें या फिर स्क्रीनशॉट ले लें, बाद में आराम से नोट कर लें, या पॉज करके इस Video को, हाँ Video को पॉज कर लें, रोक लें वहाँ और नोट कर लें। शाबाश। ये टेंस सेंटेंस है, the mother manage the house, ठीक है, he grows wheat in his fields, दिख रहा होगा, the pot contains milk, the rich hate the poor, I don't know the reason of his coming, He does not make a noise. Does Sham tell a lie? Why do you not help him? What does he say? Our grocer sells a special kind of tea. तो ये हैं जी इसके टेन के टेन आंसर आप कमेंट में करोगे। हाँ, all the best for answer के लिए। हाँ जी, प्लीज़ एक और आपसे रिक्वेस्ट है मेरी, हाँ प्लीज़ आप देख रहे हो मेरे चैनल का name mukesh mehta anand academy के नाम से है चैनल ये। और हाँ, यदि आपको आ, कोई बात करनी हो तो आप कॉल भी कर सकते हो, नंबर मैं आपको दे रहा हूँ। हाँ, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बाद में आप कॉल भी कर सकते हो कुछ पूछना चाहो। हाँ जी, तो मेरे सब्सक्राइबर आपसे यही रिक्वेस्ट है, मैं इतनी मेहनत से ये वीडियो बना रहा हूँ, सारा सारा दिन लग जाता है, तो इतना तो मेरा फ़र्ज बनता है कि मैं आपसे कहूँ कि प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दें इस चैनल को। हाँ जी, अभी कर दें। हाँ, और अपने फ्रेंड्स को भी ये शेयर करें वीडियो, वो भी सब्सक्राइब करने के लिए बोलें, और आपकी जितने भी घर पे फ़ोन हैं उनकी लेकर आप खुद सब्सक्राइब कर दें प्लीज़, ये आपसे मेरी रिक्वेस्ट है। हाँ, मेरा इस सब्सक्राइब को बढ़ाएं प्लीज़, आपसे बहुत बहुत रिक्वेस्ट है। आज के आज हम इतना ही कर पाएंगे। हाँ जी, थैंक्स।